हेलो दोस्तो वेलकम टू जीकेस कार्स और दोस्तो आज हमारे पास है निवली लॉंच्ड मारूती सुचकी स्विफ्ट और यह दोस्तो देख सकते हैं आपको स्विफ्ट के दो वेरियंट आपके सामने हैं इन दोनों का आप लोग को कंपैरिजन बताएंगे एक आपकी है दोनों के प्राइस में आपको उंतर मिल लाता है एक प्राइस जो है आपको यहां पर 8,29,000,000 मिल लाता है इसका ZXI का और VXI Optional का 7,56,000 आपको मिल जाता है एक सोरूम प्राइस है दोस्तों ये दोनों का तो जानते हैं फीचर्स क्या क्या मिलेंगे दोनों आपको 6 एर बैग यहाँ पर गाड़ी में मिल जाते हैं पावर सेम आपको यहाँ पर गाड़ी में मिल जाते हैं तो सबसे पहले आप दिखाते हैं आपको ZXI Variant में क्या-क्या मिलता है तो यहाँ पर ZXI Variant में देखेंगे सेम आपको Front Profile आपको मिल जाता है Glossy Black Finish में ग्रेल है सुजकी का Chrome Finish में Logo है Changement आपको यहाँ पर मिलेगा यहाँ पर Head Lamps Unit में इसमें आपको White में मिलती है ZXI में और यहाँ पर VXI Optional में आपको Yellow Beam में मिल जाती है यहाँ पर आपको ZXI में DRL मिलते हैं और यहाँ पर आपको Chrome Cover के मिलता है DRL नहीं मिलते हैं Tern Indigator का Bulb जो है वो आपको दोनों में यहाँ पर Wheels देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं ORVM है वो आपको Auto Fold यहाँ पर भी मिलेगा Auto Fold आपको यहाँ पर मिलता है Request Sensor देख सकते हैं यहाँ पर आपको Driver Side, Co Driver Side मिलता है और VXI Optional में भी देख सकते हैं यहाँ पर Driver Side और Co Driver Side आपको दोनो जगह हैं, वो आपको यहाँ पर request sensor मिल जाता है तो काफी ज्यादा changement आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा ज्यादा तर आपको features यहाँ पर same मिलेंगे Interior में आपको दिखाएंगे, interior में कुछ changement आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं सबसे पहले आपको दिखाते हैं ZXI variant में interior में आपको यहाँ पर क्या-क्या देखने को मिल जाता है तो यह देख सकते हैं interior में हम लोग यहाँ पर बैट चुके हैं गाड़ी के यहाँ पर gray finish में signing का work आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा यह आपका आता है interior में glossy black finish है यह silver finish है यहाँ पर आपको देखे buttons मिलेगी और VXI optional में आपको च्रेंड में देखने मिलेगा ZXI में यहाँ पर wireless charging आपको मिल जाती है और यहाँ पर देख सकते हैं यह आपका view मिलता है यहाँ पर engine start is off की button है Automated engine of traction control में बटन आपको यहाँ पर मिल जाता है तो इतनी चीज़े आपको दिखाते हैं VXI optional में और यहाँ पर देखे twitters भी मिल जाते हैं ZXI में यहां पर VXI optional में दिखाते हैं, तो आपको VXI optional में देखेंगे, तो यहां पर आपको देखें मिलता है, engine start stop आपको button आपको मिलेगा, traction control, automatic engine off, यह भी आपको आपको मिलता है, और यहां पर आपको क्या-क्या चीज़े देखने को मिल जाती है, इंटीरियर में, तो यहां पर देख सकते हैं, जो यहां पर AC का look है, buttons, यह आपको यहां पर black finish मिलते हैं, यहां पर lightning भी आपको देखने को मिल जाती है, तो यह लुक आपको यहां पर देखने मिलेगा, देखेंगे, red color आपको यहां पर blink होता हुआ, दिखेगा, parking light की button आपको मिलता है, यहां पर normal black finish आप USB point है, यह आपको दूनों मिलेगा, यहां पर आपको देख सकते है, footage का dead pedal है, वो भी आपको दोनों में देखते हो मिल जाता है, तो सारे features इतने common आपको मिल जाते हैं, यहां पर normal black finish आपको पूरा dashboard है, यहां पर देख सकते हैं, तो 7 inch की touch screen मिलेगी, यहां पर लेकिन normal black मिले और यहां पर भी दिखाते हैं, तो आपर side में आपको सारी same चीज़ें मिल जाते हैं, वागी सारी look आपको same मिलेगा, यहां पर लेकिन एक चीज़ आपको देखने मिलेगी, यह है driver side में, आपको केवल seat folding का button मिल जाता है, और जबकि यहां पर ZX side जो variant है, इसमें आपको दि आपको देख सकते हैं, और adjustable headrest की बात कर लेते हैं, तो देखिए ZXI variant में आपको यहां पर चार seats के लिए driver side, co-driver side, back में दो passenger के लिए adjustable headrest मिलते हैं, 60-40 का split combination आपको यहां पर मिल जाता है, और यहां पर देख सकते हैं, इसी events आपको यहां पर back मिलते हैं, और इस जगे चलते हैं, वी एकसाई optional में आप दिखाते हैं, बैक वाला view आपको, तो यह है, देखिए, दोर्स का view है, यहां पर seats आपको मिलेंगी, और यहां पर VXI optional में seats देखिए, fixed में मिलते हैं, और यहां पर back में दो आपको और यहां पर back में दिख सकते हैं, यहां पर water storage है, यहां तो यह कुछ difference है, वो आपको यहां पर देखने को मिलता है, दोनों गाडियों में, तो वो आपके सामने है, दोनों गाडियां आप लोग comparison कर सकते हैं, आपको कौन सी बहतर लगती है, वो आप अपने according सेलेक कर सकते हैं, हमारा जो काम है, दोस्तों, आपको यहां पर दोनों अजय को बलिए।